बेटर लगे आप मॉडिफाई करो, नोट्स बनाओ। कुछ osstet सी tet के भी नोट्स दूंगी, एक्स्ट्रा मटेरियल्स, ठीक है। कभी भी एक चीज़ पे अटको मत, बहुत सारे नीड्स होते हैं क्योंकि हमें क्लियर करना है बहुत कुछ। So growth and development, growth मतलब होता है वृद्धि, डेवलपमेंट मतलब विकास। अभी स्टोरी सुनना, ग्रोथ क्या है, डेवलपमेंट क्या है, इसके दोनों के अंदर अंतर क्या है, ये हमारा क्वेश्चन है आज का। तो इंट्रोडक्शन में ये पॉइंट्स देखना, ये पॉइंट्स, ये पॉइंट्स जो लाइनिंग में चल रहा है उसे देखना। पता है ग्रोथ का मतलब होता है the changes that takes place in any part of the body is known as growth. आपके शरीर में जो भिन्न अंग है, जो भी बॉडी पार्ट्स है ना, कोई भी जगह से अगर कुछ भी चेंजेस आता है, कुछ भी, वो वेट में, साइज में, हाइट में कुछ भी चेंजेस आता है, फिजिकल एस्पेक्ट्स में चेंजेस आता है, तो उसको हम बोलते हैं ग्रोथ, ठीक है। फिजिकल वर्ड्स को रिमेंबर रखो, शॉर्ट क्वेश्चंस भी दूंगी बाद में, वन मंथ के बाद, बट दूंगी, एमसीक्यू सीरीज भी आएगा। तो the changes that takes place in any part of the body is known as growth. शरीर के भिन्न अंगों में कोई भी साधारणतः अगर परिवर्तन देखा जाए, आकार में या आपके, अ, वृद्धि में कुछ भी देखा जाए, उसे हम लोग वृद्धि ही बोलते हैं। जनरली पता है, मुझे एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग देना, ठीक है, बाद में पूछूंगी, इसका रिवीजन जब होगा। तो बोला जाता है ग्रोथ एक लिमिटेड पॉइंट तक होता है, सर्टन मतलब सर्टन पीरियड तक होगा, and after that, after reaching the certain period ये स्टॉप हो जाए, it will stop, it will stop किसी भी पर्सन का। जैसे कि आपका हाइट नहीं बढ़ता होगा अभी, ठीक है ना, it is not possible for this age कि आपका हाइट बढ़े, बट आपका ना वेट बढ़ता है, ओके। तो ग्रोथ कुछ पॉइंट्स में अभी तक चल रहा है, कुछ पॉइंट्स तक, बट आपके ना आफ्टर थर्टीज के बाद आपके सेल डेथ होना स्टार्ट करते हैं। सेल जानते हो, कोश, कोशिकाएं, कोशिकाएं डिवाइड होना स्लो हो जाएगा और धीरे धीरे डेथ होना स्टार्ट करता है। अच्छा, मैं कुछ एग्जांपल्स दे देती हूँ। जैसे आपके हेयर फॉल होते हैं, मैक्सिमम एवरी पर्सन के हेयर फॉल होते हैं। शेडिंग ऑफ, uh, डेंड्रॉप्स आपके सर से गिरता है, डेंड्रफ्स गिरते हैं, आपकी स्किन रप्चर हो जाते हैं, सूखे पड़ जाते हैं, ड्राई होते हैं। दैट मीन्स सेल्स क्या हो रहे हैं, ओन आउट हो रहे हैं, निकल जा रहे हैं, मतलब वो बूढ़े हो चुके हैं, वो निकल गए। दैट मीन्स उसका ग्रोथ वहाँ पे फिनिश हो गया, ठीक है, वहाँ पे ग्रोथ उसका फिनिश हो गया। तो generally people consider growth and development, हम जेन्युइनली क्या बोलते हैं, अरे ग्रोथ डेवलपमेंट सेम है, सिनोनिमस बोल देते हैं ना, but that is totally wrong. Synonymous बिल्कुल नहीं है। Development is a bigger concept, विकास जो है वो बहुत बड़ा कंसेप्ट है, एंड आपका जो ग्रोथ है बहुत ही नैरोअर कंसेप्ट है।
बड़ा नहीं छोटा कंसेप्ट है। तो अगर मैं एक पेज में बताऊं कि ये सोच लो ये Development है, this is one of the best diagram, okay, कि इस पार्ट के लिए suppose this is the development, मैंने यहाँ पर शॉर्टकट लिखा है Development, ओके। इनसाइड इट मैं दो पार्ट्स बना रही हूँ, एक में बनाया growth, एक में बनाया मैचुरेशन, परिपक्वता, मैचुरेशन। जैसे आप में अभी मैच्योरिटी बहुत ज़्यादा है, दैट मीन्स ये growth का पोर्शन कन्वर्ट हो गया किसमें, मैचुरेशन में। Development is the bigger point, it starts with the womb period, ये गर्भाशय से आरंभ होता है और अंत कब होगा इसका, ending with the tomb period, मतलब समाधि में जब लीन हो जाओगे तब जाके ये खत्म होगा। तो आपका Development बिगर पॉइंट है, बड़ा पॉइंट है, आकार में भी बड़ा है, और ये जैसे कि हम मदर के पेट में है, मतलब गर्भाशय में है, तो वो गर्भाशय से आरंभ होके समाधि तक का पॉइंट जो है वो Development होता है, ठीक है। बट growth क्या है, आरंभ तो हो गया गर्भाशय से, बट अंत हो जाएगा एडोलेसेंट पीरियड में। अब एडोलेसेंट क्या होता है मैडम, हम सारे एडोलेसेंट को क्रॉस कर चुके हैं, eighteenth, eighteenth teenage, teenage eighteen, nineteen, twenty, यहाँ तक के पीरियड को हम एडोलेसेंट पीरियड बोलते हैं, ठीक है। मतलब जहाँ पे हमारा पूरा ही परिपक्वता आने वाला है उस तक का पॉइंट, ठीक है। तो growth उस पॉइंट पे जाके लिमिटेड हो जाता है एंड आफ्टर दैट वो कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है किसमें, वो मैचुरेशन में, और हिंदी में बोलते हैं परिपक्वता, ठीक है। तो साधारणतः अगर हम लोग देखें growth क्या है, growth है क्वांटिटेटिव। अच्छा, नाप सकते हो खुद को, मेजर कर सकते हो, ऑब्वियस है। अच्छा, मेजर किसमें कर सकते हैं, कुछ यूनिट्स होगा, इकाई होगा। Unit means, uh, in Hindi it is called इकाई, ओके। जस्ट लाइक मेजरमेंट के यूनिट्स होते हैं, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, ऐसा, ठीक है। वेट को कैसे नाप सकते हो, और टन, क्विंटल, ग्राम्स एटसेट्रा, ठीक है। तो ऐसा अगर देखा गया है तो वो क्या है, क्वांटिटेटिव है, मात्रात्मक होता है। वृद्धि क्या है, मात्रात्मक है, मात्रा में नाप सकते हो, quantitative. Growth is quantitative. Growth occurs till some specific period. अभी बोला था वृद्धि कुछ पॉइंट तक जाएगा, उसके बाद अंत हो जाएगा, उसके बाद का पीरियड को हम मैचुरेशन कहेंगे। So growth occurs till some specific period, after that it stops. Development has a definite pattern. Development का कोई एक डेफिनाइट पैटर्न होता है। डेफिनाइट मतलब निर्दिष्ट कोई पैटर्न होता है। अच्छा, ऐसा तो नहीं हो सकता है ना कि मैं अभी ना बर्थ के पीरियड में बहुत ही छोटी थी हाइट में और सडनली मैं दस बीस, अ, सेंटीमीटर्स बढ़ गई एक साल के अंदर, फिर मैं तीन साल की होगी, चार साल की होगी, तो तब मैं मेरा हाइट पाँच छः फुट हो गया। इम्पॉसिबल है सारे लोगों के लिए। सो, इसका कोई एक पैटर्न होता है। पैटर्न बता दूं क्या है? पैटर्न ये है कि एक पर्सन में Development चल रहा है ना, Development देखना, Development के कुछ एस्पेक्ट्स होते हैं, एस्पेक्ट्स और डोमेन कहा जाता है, डोमेन और एस्पेक्ट्स, ओके, डोमेन और एस्पेक्ट्स।
सो फर्स्ट क्या होता है, पहले आता है फिजिकल Development, ओके, शारीरिक वृद्धि, फिजिकल Development. देन क्या होगा, मेंटल, ठीक है, मेंटल का बहुत सारा नाम है, मेंटल बोल सकते हो, कॉग्निटिव बोल सकते हो, ऐसा मेंटल Development. देन क्या होगा, सोशल Development, सामाजिक में कैसे समाज में जाके इंटरैक्ट करोगे और इंटरैक्शन करोगे, कम्युनिकेशन करोगे और sharing your responsibility. And after that हम मूव करने वाले हैं पी एम एस के बाद किसमें, लैंग्वेज Development, एल भाषा, भाषा में आपका अधिग्रहण आएगा, आप, अ, डेवलप करोगे multiple language, multiple language, you understand one person's language, you can communicate, you can share your emotions, everything, okay. भाषा से आप किसी के पर्सन से बात कर सकते हो। एंड आफ्टर लैंग्वेज Development हम नेक्स्ट किसमें जाएँगे, इमोशनल Development. एंड पता है language development and emotion development ये दोनों ट्विन फैक्टर्स हैं, मतलब एक साथ चलते हैं। आपका Development जितना होते जाएगा उतना ही आप इमोशंस के साथ जुड़ रहे हैं, ठीक है। लास्ट में जो आता है वो है moral development, that is a M, नैतिक विचार। अभी देखो क्या क्या बोल रहे हैं, फिजिकल Development शारीरिक विकास, मेंटल Development कॉग्निटिव, और इसको हिंदी में बोलते हैं संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास और सोशल Development, लैंग्वेज Development और भाषा का विकास, इमोशनल Development और आप बोल सकते हो सांवेगिक विकास, सांवेगिक विकास, मोरल Development और नैतिक विकास। इन टोटल Development से क्या मिलेगा पता है, मिलेगा आपको बिहेवियरल Development, बिहेवियरल Development, ओके, ठीक है। ये सीक्वेंस याद रखना ऑलवेज, पी सी एस। बोलो मैम अभी सी कैसे आ गया, अरे कॉग्निटिव Development, मेंटल Development एक ही है, इमोशनल Development और उसी के साथ है लैंग्वेज Development, इसलिए स्लैश में लिखा, एंड मोरल Development, ये इसका सीक्वेंस है। अगर सीक्वेंस कोई भी सी tet एग्जाम देते हो, ओ tet एग्जाम देते हो, क्या है ये सब मैं बाद में बताऊंगी, बट अभी सुन लो, ये टीचर एलिजिबिलिटी के एग्जाम्स होते हैं, उसमें ये सब क्वेश्चन ऐसे सीक्वेंस वाले पूछे जाते हैं, तो स्टार्टिंग में ही बता दिया कैसा है, ठीक है। सो ये आपका डेफिनाइट एक पैटर्न है, समझ गए, निर्दिष्ट पैटर्न होगा, एक निर्दिष्ट समय काल से ही ये चलेगा। Development doesn't stop, development stop नहीं होता, यह कभी बंद नहीं होती, ये एंड होगा आपका जब डेथ होगा, मतलब अभी हम सब कोई किसमें है, Development स्टेज में है। Meaning of growth and development, मैंने बोला था हम पहले पार्ट को कैसे लिखेंगे, छः से सात लाइन। हमेशा जब नोट्स बना रहे हो तब ना दस से बारह लाइन लिखने का ट्राई करना, ताकि एग्जाम हॉल में आपको छः से सात लाइन उसमें से रिमेंबर आए, क्योंकि हम अगर लिमिटेड लिखना स्टार्ट करेंगे तो हमें आंसर्स और ज़्यादा छोटा हो जाएगा और लिखने के लिए कुछ नहीं मिलेगा। तो एटलीस्ट छः से सात लाइन बोला गया तो दस लाइन लिखो, तो यहाँ पे टेन लाइन्स हैं ऑलरेडी, इस टेन लाइन से मैं एग्जाम में लिखूंगी छः लाइन, हो गया।
Meaning of growth and development, ठीक है, meaning of growth and development अभी जो पॉइंट्स पढ़ा था उसी के बेसिस पे। पता है ग्रोथ क्या है? देखो डायग्रामेटिक है थोड़ा, यही होता है पेज कवर करने का स्टाइल। प्लस देखो इसको मैंने डिफरेंट कलर से लिखा है। आप बोलोगे मैम हम क्या ऑरेंज कलर यूज़ करेंगे? नो, आपको बोला गया ब्लू ब्लैक तो आप ब्लू ब्लैक ही यूज़ करो। पर्पल का यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैं ब्लू का दो सेट्स का यूज़ की हूँ, तो आप दो सेट्स यूज़ कर सकते हो। You can use two sets, two और मोर देन टू सेट्स और ब्लू, ब्लू का यूज़ कर सकते हैं। सो फर्स्ट पॉइंट इधर मैंने लिखा ग्रोथ, इधर लिखा मैंने Development. ग्रोथ क्या है? ग्रोथ क्वांटिटेटिव है, मात्रात्मक है। पता है Development क्या है? गुणात्मक है, क्वालिटीज़ में आता है, qualitative in nature. Development is qualitative in nature, growth is quantitative in nature. ठीक है, अब देख लेते हैं कि ग्रोथ के, वन सेकेंड, राइट, आ गया। हाँ, तो ग्रोथ के क्वालिटेटिव सॉरी क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स क्या क्या है, क्या क्या है? अरे जो चीज़ों को ये फिजिकल एस्पेक्ट होता है नॉर्मली, क्वांटिटेटिव मतलब शारीरिक जो चीज़ें परिवर्तन देखे जाते हैं वो आपके क्वांटिटेटिव होते हैं। जैसे that means these changes we can measure in centimetre, metre, kgs और ग्राम्स, किलोग्राम्स, ग्राम्स में हम नाप सकते हैं। एग्जाम्पल जैसे दिखाई जा रहा है क्या है, that is the size, number, kinds, weight, position, height. अगर किसी पर्सन को क्लास में आप जज कर रहे हो, जैसे कि अटेंडेंस ले रहे हो, ठीक है, अटेंडेंस हम ले रहे हैं ना, तो अटेंडेंस में नंबर मिलता है या नाम से आप अटेंडेंस लेते हो, बताओ एनीवन? नंबर से करते हो या नाम से अटेंडेंस लेते हो? जल्दी, नंबर से।
Numbers.
तो नंबर आ गया, मतलब अभी बताओ वो क्वांटिटेटिव है या क्वालिटेटिव है?
Numbers.
क्विकली, नंबर से कहाँ पे? नंबर से क्वांटिटेटिव है।
Quantitative.
समझ आया? किसी भी पर्सन का अगर पोजीशन देखना चाहते हो कि इन दस बच्चों में से इसका रैंक क्या है, अगर रैंक, वेट, हाइट, साइज और ये कुछ भी आता है तो उसको हम ग्रोथ बोलेंगे। एक पर्सन का ग्रोथ, अरे उस पर्सन का ग्रोथ क्या है, अरे वो ऑल इंडिया में रैंक वन में है। तो ये जो चीज़ होता है इसको बोला जाता है ग्रोथ, क्वांटिटेटिव इन नेचर। ठीक है, अभी आते हैं नेक्स्ट, मतलब हमारे Development पार्ट में। तो Development में क्या मेंशन है, that means these changes we can not count in, oh sorry, we can count in behavioural characters, मतलब we can not count in any measurement. हम इसको काउंट नहीं कर सकते मेजरमेंट में, इसको बस बिहेवियर में देख सकते हैं। बिहेवियर मतलब किसी का मन, मन को देखना, वो बिहेव कैसा करता है। ठीक है, हाउ यू टॉक सॉफ्टली, आप कैसे अच्छे से बात करते हो, हाउ यू हैंडल सॉफ्टली, ये हाँ, ये सारे क्वालिटेटिव कैरेक्टर्स हैं।
Qualitative.
मतलब आपका फिजिकल, मेंटल, इमोशनल। देखो आप इमोशनली बहुत ही डैमेज्ड हो सकते हो, राइट, हो सकता है, बट फिर भी हम खुद को मैनेज कैसे करते हैं सोसाइटी में, कैसे सोसाइटी में दूसरे लोगों के साथ भी एडजस्ट कर लेते हैं, तो ये सब आपका क्वालिटेटिव कैरेक्टर है।
ये आपके डेवलपमेंट को दिखाता है कि आप कितने अच्छे से मैनेज करके सबके साथ हो। तो एक बच्चे के कैरेक्टर में हमें सब कुछ देखना है, एक बच्चा छोटे से बड़ा कैसे होता है, यही आपका पूरा पेपर है। एक बच्चा छोटे से बड़ा कैसे होगा एंड उसमें क्या-क्या कैरेक्टर्स का चेंजेस आएँगे, कैसे चेंजेस आएँगे, उसी के ऊपर मल्टीपल क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब चलते, देखो मैं आपको हिंट दे रही हूँ पहले क्वेश्चन से, फिगर लिखना है, हर एक डायग्राम के बाद फिगर लिखना, जस्ट लाइक बुक्स में होते हैं गिवन, हो गया कि figure one meaning of growth and development, मतलब ये फिगर है meaning and meaning of growth and development का, हो गया। So from above meaning the growth means changes in physical structure, size, dimension, while development means overall growth of child. अगर डेवलपमेंट बोला गया वो ओवरऑल ग्रोथ को दिखाता है हर एक डोमेन का। एक इंसान का शारीरिक सुंदरता क्या है, ब्यूटी क्या है, ब्यूटी डिफरेंट काइंड हो सकता है, कलर हो सकता है, way of talking, soft heart, kind hearted person, these are all development, these are also a part of development. तो इसको ओवरऑली हम ओवरऑल ग्रोथ बोलते हैं। किसी का दिमाग कितना चलता है, I Q, I Q कितना अच्छा है, तो वो भी आपका डेवलपमेंट है। किसी का इमोशंस कंट्रोलिंग कैपेसिटी कितना अच्छा है, कैसे वो सांवेगिक गुणों को अच्छे से कंट्रोल करता है, प्रक्रिया में लाता है, वो सब कुछ आपके डेवलपमेंट में आएगा। बट बाकी जितने भी पोर्शन है, फिजिकल स्ट्रक्चर, किसी का साइज मोटा है, पतला है, हाइट कितना है, ज़्यादा कम, जो भी देख रहे हो वो सब आपका फिजिकल एस्पेक्ट्स में आता है, जो कि शारीरिक है बस, तो वो ग्रोथ है, ग्रोथ है, ठीक है। अभी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देती हूँ। So characteristics of development, it is continuous. मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप अपने वर्ड से खुद लिखोगे, ठीक है। देखो यहाँ पे मैंने बहुत सारा चीज़ बताया हुआ है और धीरे धीरे और बताऊंगी और डिटेल जाएगा। फर्स्ट क्लास ऑलवेज थोड़ा टाइम लेता है, सो आराम से समझो, धीरे धीरे पढ़ो, कोई पॉइंट प्रॉब्लम नहीं है, कुछ पॉइंट पे गलत नहीं करना है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डेवलपमेंट, अब बोलोगे मैम हमने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रोथ तो नहीं लिखा। अरे growth and development का कैरेक्टरिस्टिक्स आपके बुक में एक ही दिया गया है, ठीक है, दोनों का ही कैरेक्टरिस्टिक्स सेम होगा। Growth and development का जो गुण हम लिख रहे हैं, जिसके वजह से हमें पता चल रहा है कि growth and development क्या है, एक्चुअली ग्रोथ वृद्धि विकास के ही अंतर्गत है, विकास के अंदर आता है, दैट मीन्स डेवलपमेंट का पार्ट है, growth is a part of development, so that उन दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स सेम होंगे, ठीक है। तो first point, it is continuous. Continuous मतलब ये स्टार्ट होता है वूम पीरियड में, गर्भाशय में, और भी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दूंगी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। और एंड होगा टूम पीरियड में, टूम पीरियड में, टूम मतलब समाधि, इसको टोम भी बोलते हैं, टोम्ब, टोम मीन्स टूम बोलो टोम बोलो, रिमेंबर करना है बस, समाधि में रहते हैं। उम मतलब गर्भाशय, मदर के गर्भाशय से आरंभ हुआ, अंत होगा समाधि में हमारा जीवन, डेवलपमेंट। तो ये एक स्टोरी आप सुने हो ऑलरेडी, चक्रव्यूह में कौन फंसे थे? अभिमन्यु। अभिमन्यु ने स्टोरी कहाँ से सीख-, सुना था? चक्रव्यूह से कैसे निकलना है, आधा सुन के सो गए उनके माता के गर्भाशय में। तो वो स्टोरी से याद रखो कि हमारा डेवलपमेंट कहाँ शुरू हो गया, गर्भाशय में, मतलब आपके यूटेरस के अंदर, उम्र के अंदर।
एंड ये एंड होता है समाधि में जब हमारा डेथ होता है, ठीक है। ये पॉइंट, इट इज सीक्वेंशियल। अभी सीक्वेंस समझाया था, कौन सा सीक्वेंस है, और एक बार डायग्राम दिखाती हूँ। देखो ये हो गया, समझो पॉइंट। पहले आ गया पी दैट इज फिजिकल मतलब शारीरिक, सी कॉग्निटिव और मेंटल, एस सोशल, मैंने बोला था ई एंड एल एक साथ चलेगा, emotional and language, and B that is all over, सब मिलके बी बनते हैं जो कि है बिहेवियरल, ठीक है। ये इसका सीक्वेंस है, सीक्वेंशियल मतलब जैसे आप सीढ़ी चढ़ रहे हो ना, तो सीढ़ी में एक सीक्वेंस बनाते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा हम सीक्वेंस बनाते हैं। तो मैं ना वन में हूँ, क्या मैं जंप करके पाँच तक जा सकती हूँ? Not possible. So we have to attend all the sequence और स्टेप्स वन टू थ्री फोर सब पार करना है, और इसको बोलते हैं सीक्वेंस। कोई भी एक पर्सन इस वर्ल्ड में इस सीक्वेंस को क्या नहीं कर सकता, स्किप नहीं कर सकता। So we all follow this same sequence throughout the life. हम पूरे अपने जीवन काल में दोनों सीक्वेंस को, जितने भी सीक्वेंस है सारे सीक्वेंस को फॉलो करते हैं, एक जैसे हैं। इस पैटर्न में बोल सकते हैं कि हम सारे ह्यूमंस हैं और सेम पैटर्न्स को फॉलो करते हैं डेवलपमेंट का। Okay, number three, it shows variety of rate of development. पता है रेट ऑफ डेवलपमेंट सबका डिफरेंट होता है, समझो रेट ऑफ डेवलपमेंट सबका डिफरेंट होता है। जस्ट लाइक एक छोटा सा पॉइंट देती हूँ, फाइनेंस, बैंक में पैसे रखते हो, ऑब्वियस है। अभी बैंक में जब पैसे रखे, हर एक एज पीरियड के लिए लिमिट अलग है, इंटरेस्ट अलग हो सकता है, या फिर कुछ गोल्ड लोन्स लिया तो उसका रेट अलग होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट। वैसे डिफरेंट बैंक में डिफरेंट हो सकता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। वैसे ही बोला गया हर एक पर्सन का ग्रोथ जो है वो अलग-अलग हो सकता है। सपोज ए बी सी तीन पर्सन्स हैं, तीन व्यक्ति हैं। ए का ग्रोथ है पाँच फीट, बी का ग्रोथ है छः फीट, सी का ग्रोथ है फाइव पॉइंट सेवन, ठीक है, मतलब पाँच फीट सात इंच। तो अब बोलो क्या इन्होंने अलग-अलग डेवलपमेंट लिया, क्या इसके एक्सपेक्ट अलग-अलग थे? नो, एस्पेक्ट सेम था, हाइट के ऊपर ही चल रहे हैं, बट इनका न्यूट्रिशन, खान पान या घर पे एनवायरनमेंट कैसा था, या फिर सराउंडिंग कैसा है, ब्लड रिलेशन कैसा है, जेनेटिक्स मतलब हेरिडिटी, आनुवांशिक गुण जो अपने पेरेंट्स से आपके पास आते वो कैसा है, ये सब अलग-अलग है। अदरवाइज हम सबका हाइट सेम ही होता, हम सबका ब्यूटी स्टैंडर्ड सेम होता, हम सबका आईक्यू लेवल सेम होता। सो, इससे क्या समझे कि rate of development, rate of development सबका वैरायटी में होता है, बट पैटर्न इज सेम। निर्दिष्ट पैटर्न को फॉलो करते हैं। जैसे रोटी बनाना है तो आटा गूंदना पड़ेगा, फिर रोटी बनेगा, डायरेक्ट रोटी बना के आटा नहीं गूंद सकते, ठीक है। तो पैटर्न सेम रहेगा, ज़्यादा रोटी बनाओ कम रोटी बनाओ, समझ आया? ज़्यादा रोटी कम रोटी वो रेट है, रेट ऑफ डेवलपमेंट है। एंड पैटर्न बोलने से जिस सीक्वेंस से और जिस प्रोसीजर के साथ हुआ, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट हम क्लियर है। Next, it is general to specific. अच्छा मुझे बताना, आप जब कोई एक पर्सन को देखते हो, सपोज आपने मुझे अभी तक नहीं देखा है, ओके कोई बात नहीं, देख लोगे संडे के क्लास में देख लोगे। अभी जब मुझे देखा ही है या फिर सुना है मेरे बारे में, तो आपने क्या सुना? ओवरऑली देखने को चाहना, ओवरऑली हम बिगेस्ट पॉइंट पे चल रहे हैं, biggest point, bigger point, bigger line, ऐसा ही देखेंगे। मतलब एक ओवरऑल कहीं पे बुक खरीदने को गया तो जाने के बाद देखा अरे ये बुक कैसा है, क्या मैं हर एक पेज को एट ए टाइम पढ़ सकती हूँ? Not possible. तो मुझे पेज का जो प्रीफेस है, जो पहले पन्ने में लिखा रहता है, उतना ही देख के पता चला कि ये बुक का क्वालिटी इतना है, इसमें इतने पेजेस है, ये इतना एडिशन है, ये I S N number इतना है, बस। तो उसका मतलब हो गया ये जनरल पॉइंट्स हैं। जब हम छोटे-छोटे पार्ट्स को डिटेल देखना स्टार्ट करते हैं वो होता है specific. Okay, mute your, uh, mute up your microphone. अगर कोई अदर यूट्यूब को देखोगे ना तो एक चीज़ होता है, ये फ्रिक्वेंटली लाइंस को बताएगा और छोड़ देगा, बट लॉन्ग टर्म अगर रिमेम्बरेंस चाहिए ना, so that you have to point out all the main words और key words, what is the basic knowledge behind this word, वो समझना है ताकि एग्जाम्स में हम उसको यूज़ करके क्रैक कर सके कुछ भी, ठीक है। तो इसलिए समझाया जा रहा है। अभी नाउ अनदर कंसेप्ट आया अनदर लाइन के साथ। देखो, it is a product of heredity and environment. Heredity and environment, heredity means आनुवांशिक। अभी क्या होता है ना, character transfer from one generation to another. Suppose mother से मुझे कैरेक्टर आएगा, मदर या फादर से, पेरेंट्स से मेरे पास कैरेक्टर आया, मुझसे मेरे बच्चों को जाएगा character, height, weight, growth etcetera, कोई भी कैरेक्टर हो सकता है। इवन इफ, uh, आई सेट हो गया, मतलब आई का जो हमारा आई का कलर होता है, आई कलर और आईब्रो शेपिंग और आई का size, hair colour, hair growth, nail colour और nail growth etcetera, everything transfer from one generation to next generation. तो इसको बोलते हैं हेरिडिटी। कुछ गुण होते हैं उसे हम वंश के अनुसार क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं और शिफ्ट करते हैं। मतलब पा-, मतलब माता पिता से बच्चों को जाएगा, बच्चों से उनके बच्चों को जाएगा, ऐसा शिफ्ट होता है। तो बोला गया growth and development जो है ना, ये किसका प्रोडक्ट है? प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लिकेशन फॉर्म पे रहेगा, नॉट एडिशन फॉर्म। एडिशन में नहीं रहेगा, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में रहेगा। तो इसको कैसे लिखते पता है? H into E, E means environment. अभी समझाने के लिए मुझे बहुत कुछ आपको बताना है तो मैं बताऊंगी। तो बोला गया growth and development ये दो चीज़ों से बना है, ठीक है। It is a combination of two words, that is a multiplication of two words, that is heredity and environment. तो आपका जो ब्लड ट्रांसफ़र होता है या फिर आपका बॉडी में जो ब्लड बनता है, कौन सा ब्लड ग्रुप है, अ, और ए प्लस है, ये माइनस है, बी प्लस है, बी माइनस है, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव जो भी ब्लड ग्रुप्स है, ये डिपेंड करता है किस पे, जेनेटिक्स पे। आपका आई कलर, हेल्थ जो भी है डिपेंड करता है जेनेटिक्स पे। बट एक बार बर्थ हो गया आपका, तो बर्थ होने के बाद आपको कंट्रोल कौन करता है, दैट इज एनवायरनमेंट, ठीक है, पर्यावरण, आपकी सराउंडिंग में जो प्रेजेंट है। जस्ट लाइक आप खाना कहाँ से लेते हो, एनवायरनमेंट से। रहते कहाँ पे हो, एनवायरनमेंट में। स्कूल कहाँ जाते हो, एनवायरनमेंट में। आपको एनवायरनमेंट आज बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड रख रहा है तो एनवायरनमेंट ही ख़राब हुआ है ना, ना कि आपका, अ, जेनेटिक्स ख़राब हुआ है। तो ये समझ के पॉइंट करो, that is heredity into environment, ये प्रोडक्ट आपके डेवलपमेंट करते हैं। मतलब D equals to H into E, that is a formula of development, D equals to H into E. Okay, next point six one, it is predictable. पता है आप किसी भी पेरेंट्स को देख के बोल सकते हो कि तुम्हारा बच्चे का डेवलपमेंट ऐसा होगा या तुम्हारा बच्चे का ग्रोथ ऐसा होगा, because growth is a part of development. क्योंकि वृद्धि विकास के अंतर्गत है, तो हम माता-पिता के गुणों को देख के बोल सकते हैं, 90% में डिसाइड कर सकते हैं कि आपका बच्चे का ग्रोथ, अरे बच्चा छोटा है, इन्फेंसी स्टेज में है, उसका ना हाथ पैर लंबे हैं, मतलब वो बड़े होके लंबा बनेगा। बच्चा बहुत ही ज़्यादा फुर्तीला है, दैट मीन्स वो खेल कूद में अच्छा होगा, वो स्टडी आईक्यू में बहुत अच्छा है बिकॉज कुछ एक्सप्लोर करते रहता है, सो दैट वो स्टडी में अच्छा होगा। तो ये आपका प्रेडिक्शन है, हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि बच्चा आगामी काल और फ्यूचर में ऐसा बन सकेगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं, seven point, it shows constant interaction between all factors. These are the factors also, इनको हम डोमेन्स बोल सकते हैं। डोमेन्स मतलब स्तर और हेड और, और सिर बोल सकते हो, जो कि मेन पॉइंट्स होते हैं हमारे लाइफ के छोटे-छोटे से मेन पॉइंट्स, और इसको हम फैक्टर्स और इकाई बोल सकते हैं, जो कि ये सारे फैक्टर्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दैट इज कॉल्ड इंटरैक्शन। ठीक है, अभी आगे चलो, ये थोड़ा सा डेफिनेशन देखना, पहले डेफिनेशन लिखना, उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक्स लिखना, ठीक है। और कैरेक्टरिस्टिक्स को जैसे समझा है वैसा लिखना, ट्राई करना एक बार, ठीक है, दो दो लाइन में विथ एग्जाम्पल्स, दो दो लाइन एग्जाम्पल, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया एक एक पॉइंट को वैसा, अगर वैसा लिखना आ गया दैट मीन्स आपको और ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा। Okay, definition of growth and development, ये रिमेंबर वाला पॉइंट है, ठीक है, अच्छे से माइंड में ना रिमेंबर करना पड़ता है, याद रखना पड़ता है, अदरवाइज उसका ट्रिक मैं लास्ट में दूंगी क्या है, बट अभी के लिए तो रिमेंबर करना है, ठीक है। सो ग्रोथ का मैं दो डेफिनेशन दे रही हूँ एंड डेवलपमेंट का दो डेफिनेशन दूंगी। ग्रोथ का क्या है, according to L K Frank, person का नाम है एल के फ्रैंक।
यहाँ पे किनका डेफिनेशन होता है? कोई एजुकेशनिस्ट, एनसाइक्लोपीडिया, विकीपीडिया और इंटरनेट कलेक्शंस और एनी अदर सोशलिस्ट, एजुकेशनिस्ट, हिस्टोरियन, इनके नाम के अकॉर्डिंग हम डेफिनेशन दे सकते हैं, क्योंकि ये पर्सन्स वो सब मतलब वो सारे पॉइंट्स को एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो उनके अकॉर्डिंग लिखने का स्टाइल देखो, लिखने का स्टाइल देखो, कॉपी के आधे से आप पॉइंट्स को एक्सप्लेन करेंगे और इधर आप उनका नाम लिखेंगे, ठीक है। लिखने का स्टाइल ये रहेगा। Please mute up your microphone first और फाइव मिनट्स दो, कंप्लीट कर लूँ, आफ्टर दैट जो डिस्कशन करना है डिस्कशन करना, ठीक है। अनम्यूट मत करो please. According to L K Frank 1944, देखो फिर क्या दोगे, semi colon inverted comma start. क्या है इन्वर्टेड कॉमा के अंदर? The changes that occur in any physical aspect is known as growth. कोई भी चेंजेस अगर आपके फिजिकल और शारीरिक गुणों में होता है, शारीरिक परिवर्तन होता है, उसको हम ग्रोथ बोलते हैं। एक्स्ट्रा पॉइंट और एक, according to A T Jersild, okay, R S I L D, according to A T Jersild 1957, again semicolon, यहाँ पे आप मेंशन करेंगे semicolon, semicolon, that is a semicolon, okay, inverted hyphen inverted comma start. In the beginning the pace of the child's growth, pace मतलब होता है रिदम, ठीक है। किसी बच्चे का ग्रोथ का रेट बहुत ज़्यादा है, किसी का कम है, किसी का बहुत ही वीक रहता है, किसी का बहुत स्ट्रांग रहता है, तो उसको हम पेस बोलते हैं, सीखने का जो रिदम होता है, ठीक है। और ग्रोथ का जो रिदम है, the pace of the child's growth is fast. In the beginning, हर एक बच्चे का जब बच्चा पैदा हुआ ना, बर्थ हुआ, तो उसका ग्रोथ रेट बहुत ही हाई होता है। सडनली देखना उनके बॉडी में क्या चेंजेस आएँगे, उनके फिजिकल एस्पेक्ट में चेंजेस आएँगे, ठीक है। छोटे से होंगे, फिर थोड़ा थोड़ा करके वन वन सेंटीमीटर्स, हाफ सेंटीमीटर्स करके बढ़ते रहेंगे, हाथ पैर मूवमेंट चलता रहेगा। सो आफ्टर हैविंग मैचुरेशन, जब से उनको मैचुरेशन मिलेगा, परिपक्वता मिलेगा, the pace of physical growth, उसके बाद हमारा जैसे मैचुरेशन के बाद हमारा बॉडी का हाइट नहीं बढ़ रहा है, बस वेट बढ़ रहा है, ठीक है, हाइट नहीं बढ़ रहा है, वेट बढ़ रहा है, एंड बिकम स्लोअर, इसलिए बोला गया हमारा फिजिकल ग्रोथ अभी स्लोअर है। आफ्टर दैट एक पॉइंट आएगा जब ये स्टॉप हो जाएगा, बस हमारा I Q work करेगा, हमारा इमोशंस वर्क करेगा, हमारा बिहेवियर वर्क करेगा, मोरल वर्क करेगा डिसीजन मेकिंग के लिए, बट हम और लंबे नहीं होंगे। ओके, अच्छा आप, अ, माइक क्यों थोड़ा सा पेशेंस के साथ काम करो। अकॉर्डिंग टू हार्लॉक, डेवलपमेंट के लिए बोल रही हूँ, according to Hurlock, H U R L O C K, H U R L O C K, according to Hurlock वही semicolon, hyphen, semicolon, hyphen, inverted comma start. Okay, the development means, the development means ये progressive series of changes. Progressive series क्या सीरीज था? P C S E L M B, ये सीरीज है, इसी सीरीज के साथ चेंजेस आएंगे। एंड व्हिच ऑकर इन, ये इन लिखा गया है, इन प्रेडिक्टेबल पैटर्न, जिसको आप देखते हुए बोल सकते हो कि ऐसे चेंजेस आएंगे बच्चों में, ठीक है। Predictable pattern as a result of maturation and experience. पता है कुछ बच्चों का Development उनके एक्सपीरियंस के साथ चेंज हो जाता है, पैटर्न में चेंजेस आते हैं एक्सपीरियंस के साथ। Next, according to A T Jersild, Telford and Sawrey, Sawrey, sorry नहीं, Sawrey, okay, S A W R E Y, Sawrey, A T Jersild, Telford and Sawrey. तो उनके अकॉर्डिंग क्या है, Development refers to complex set of process. ये कॉम्प्लेक्स है बहुत ज़्यादा, बिकॉज देखा था ना P C S E L M B, इतना स्टेज है, तो ये कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ प्रोसेस है involve in the emergence of mature functioning organism. इससे क्या बढ़ेगा, ये अगर प्रॉपर वर्क कर गया सारा सीक्वेंस तो एक मैच्योर इंसान बनेगा, मैच्योर पर्सन बनेगा जो कि बहुत प्रोग्रेसिव वे में वर्क कर सकता है। और कहाँ से बनेगा, एक छोटा सा फर्टिलाइज्ड ओवम से बनेगा। मतलब गर्भाशय में जब था ना, जैसे उम में है, तो पहले क्या होता है, स्पर्म एंड एग दोनों मिक्स होके हमारा क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा। तो उसको हमने बोल दिया कि एक ओवम अगर फर्टिलाइज ना हो तो बच्चा नहीं होगा ना। तो ओवम से लेकर एक मैच्योर पर्सन बनने तक का जो सफ़र है, इसको बोलते हैं Development. Mature person up to death period तक, इसको बोलते हैं हम Development. ये कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ प्रोसेस के साथ कंटिन्यू होता है, ठीक है। इसके बाद का जो नेचर ऑफ ग्रोथ है, डिफरेंस है और भी पॉइंट्स, ठीक है, उसको भी हम पढ़ेंगे। बहुत सारा पॉइंट्स और भी है, मैं बताऊंगी धीरे धीरे। ये आधा पोर्शन आज कंप्लीट हुआ।
Thanks for watching my videos. Guys, please subscribe my channel and share with your friends and family.